हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पाकिस्तान सुपर लीग के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है कराची किंग्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच रात को आठ बजे स्टार्ट होगा, वेन्यू होने वाला है नेशनल स्टेडियम कराची। तो दोस्तों एक इंटरेस्टिंग मैच है। अब तक पीएसएल हमारे लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रहा है। पिछले ग्यारह मैचेस हम लोगों ने पीएसएल में बैक टू बैक विन किए हैं। आपको रिजल्ट्स मिल जाएंगे हमारे Telegram Channel पे। Telegram Channel की लिंक आपको मिल जाएगी कमेंट सेक्शन में, फर्स्ट कमेंट में, बिल्कुल मिस मत करना और जाओ रिजल्ट्स चेक करो और उसके बाद आप लोग हमारे चैनल से ज़रूर ज्वाइन हो सकते हो। दोस्तों बात करते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। तो टोटल थर्टीन मैचेस हो चुके हैं इस साल इस वेन्यू पे। स्टार्टिंग के छः मैचेस में अगर देखोगे तो बैटिंग सेकंड मैचेस विन कर रहे थे स्टार्टिंग के छः मैचेस में, बट पिछले सात मैचेस में देखोगे तो जिस टीम ने पहले बैटिंग करी है उस टीम ने सब सात के सात मैचेस जीते। पिछले सात मैचेस की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। क्या रन नहीं बन रहे, क्या सेकंड इनिंग में क्या पिच चेंज हो जाती है, ऐसा कुछ नहीं है। पिचेस बहुत अच्छी है बैटिंग करने के लिए, शॉर्ट बाउंड्रीज है, रन रेगुलरली बन रहे हैं, बट कहीं ना कहीं सेकंड इनिंग में चेस करना में चेस करने में थोड़ी डिफिकल्टी आ जाती है, because एक टोटल चेस करना उतना ईजी होता नहीं, क्योंकि मुल्तान सुल्तान ने पिछले मैच में दो सौ बाईस बना दी थी, कल की रात की मैच है, इतना बड़ा टोटल जब बन जाता है तो कहीं ना कहीं टीम स्ट्रगल कर जाती है। और वैसे भी अगर देखोगे तो स्ट्रॉन्ग टीम वीक टीम के हिसाब से आप लोग अगर आप लोग अप्रोच करते हो मैच को तो बेस्ट रहेगा। दोपहर का मैच भी देखोगे तो लाहौर वर्सेस इस्लामाबाद यूनाइटेड था, लाहौर ने एक सौ चौहत्तर बनाए, इस्लामाबाद यूनाइटेड एक सौ छियासठ ही बना पाई थी, because Lahore की बॉलिंग भी उस टाइप की थी, राशिद खान, शाहीन शाह अफरीदी और हरीस रऊफ ने, ठीक है। तो उस तरीके से चलो, अच्छी टीम को फॉलो करके चल सकते हो, अच्छी टीम यहाँ पे चेस भी कर सकती है और अच्छी टीम यहाँ पे डिफेंड भी कर सकती है। अभी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत स्पिनर्स को हेल्प मिलने लगा है, थोड़ा बहुत अभी स्पिन ग्रिप करने लगा है, तो ये भी थोड़ा देख के चलना। दोस्तों बात करते हैं कराची की। चार मैचेस एक्चुअली हो चुके हैं इनके, चारों के चारों मैचेस लोग अब तक हार चुके हैं। इनके लिए ये मैच बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इनको जीतना पड़ेगा। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग प्लेइंग इलेवन रही थी पिछले मैच में। इयान कॉकबेन खेले थे पिछले मैच में, साहिबजादा फरहान वन डाउन खेले थे as a wicket keeper batter. इनके जो प्लेयर है जो क्लार्क, वो रिटर्न जा चुके हैं इंग्लैंड, क्योंकि इंजरी हुई थी उनको और रिटर्न इंग्लैंड जा चुके हैं, तो अभी वो अवेलेबल नहीं रहेंगे। जॉर्डन माइट भी इस मैच में अवेलेबल हो सकते हैं, ठीक है। तो इंग्लिश जो भी प्लेयर्स थे वो कल अवेलेबल थे मैक्सिमम, और मुझे लगता है इस इस मैच में जॉर्डन भी अवेलेबल होने चाहिए। वैसे पिछले कुछ मैचेस में जॉर्डन का परफॉर्मेंस देखोगे तो उतना अच्छा नहीं रहा था। वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट चार मैचेस खेले थे, सिर्फ एक विकेट निकाला था, तो ये भी थोड़ा देख के चलना। प्लस जॉर्डन ना थोड़ी बहुत बैटिंग दे सकते हैं, वहाँ पे आपको एडवांटेज बन सकता है, ये चेंज हो सकता है। कासिम अकरम शायद अवेलेबल हो जाए, एक बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे के आ रहे हैं ये अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में, हंड्रेड प्लस फाइव विकेट एक ही एक ही मैच में, तो अगर ये अवेलेबल हो जाए तो देख के चलना, बट मेरे हिसाब से चांसेस बहुत कम इनके इस मैच में अवेलेबल रहने के। जॉर्डन थॉमसन है, टॉम लेमन भी है, बट मेरे हिसाब से ये दोनों नहीं शायद ना खेले, और हो सकता है लेविस ग्रेगरी को रिप्लेस भी कर दे, कुछ बोल नहीं सकते।
शर्जिल की बात करें तो चार में से दो मैचेस में रन बनाए हैं, दो मैचेस में फ्लॉप रहे हैं। बाबर आजम की बात करें तो इनके रन बने, पिछले मैच में नाइन्टी बनाए थे सिक्सटी थ्री बॉल में, इंपॉर्टेंट है। साहिबजादा फरहान पिछले मैच में वन डाउन आए थे, जीरो पे आउट हुए थे। इयान कॉकबेन ने थर्टी वन बनाए थे नाइनटीन बॉल में, अच्छा डेब्यू रहा पीएसएल में और ऑब्वियसली फॉर्म बहुत अच्छा रहा इनका। साहिबजादा फरहान का भी बहुत नाम सुनने में आ रहा है डोमेस्टिक सर्किट में और देखते क्या ही करते इस मैच में, अच्छे डिफरेंशियल पिक रहेंगे। नबी टोटल आउट ऑफ फॉर्म रहे हैं, मैंने पहले से आपको बताया था फर्स्ट मैच से लेके कि बैटिंग के साथ उतना अच्छा फॉर्म है नहीं। ग्रेगरी ने भी अब तक उतना अच्छा किया नहीं। आमिर यामिन की बात करें तो कुछ कैमियोस खेले बट उतने इंप्रेसिव रहे नहीं। इमाद वसीम भी अब तक बैटिंग में कुछ ज़्यादा नहीं कर पाए हैं। मोहम्मद ता पार्ट टाइमर है। अब बॉलिंग की बात करें, सॉरी बेंच पे टॉम लेमन पे स्टार्टिंग के दो मैचेस खेले, कुछ नहीं कर पाए। जो क्लार्क तो अभी अवेलेबल ही नहीं है। बॉलिंग में देखोगे तो आमिर यामीन है, अब तक सिर्फ एक ही विकेट जो पिछले मैच में निकली थी। इमाद वसीम को सिर्फ एक ही विकेट मिली है। इस मैच में इमाद वसीम इंपॉर्टेंट रहेंगे बिकॉज आईएसएल के पास राइट हैंडेड बैटर ज़्यादा है, तो देख के चलना। लेविस ग्रेगरी को अब तक कोई विकेट नहीं मिली। मोहम्मद नबी को तीन विकेट्स मिली है चार मैचेस में। उमेद आसिफ की बात करें तो पिछले दो मैचेस में पाँच विकेट्स निकाली है। पिछले मैच में तीन विकेट्स निकाल के हमारे लिए गेम चेंजर बने थे। पहली बॉलिंग आती है तो उमेद आसिफ एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। मोहम्मद इमरान को सिर्फ एक विकेट मिली है। मोहम्मद ताहा ने सिर्फ फर्स्ट मैच में बॉलिंग करी थी, उसके बाद बॉलिंग करी नहीं है। और मोहम्मद इलियासी तो रूल्ड आउट हो चुके, तो इनकी तरफ देखना नहीं है। दोस्तों बात करते हैं इस्लामाबाद की। चार मैचेस हो चुके हैं, दो मैचेस जीते, दो मैचेस हार चुके हैं। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही है पिछले दो मैचेस में। चेंजेस की बात करें तो आई डोंट थिंक कोई भी चेंज होने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे देखोगे तो पावर प्ले में इनके लिए डालते हैं हसन अली, फ़हीम अशरफ, डेथ में डालते हैं हसन अली एंड मोहम्मद वसीम जूनियर और वकास मकसूद भी डाल सकते हैं। जिस तरीके से बॉलिंग कर रहे हैं उनको भी बॉलिंग दी, दी जा सकती है डेथ में। अब देखो पॉल स्टर्लिंग दो मैचेस में रन बने 57, 58, बाकी दो मैचेस में 19 और 14 इस मैच में रन बन सकते हैं। एलेक्स हेल्स की बात करें तो पिछले मैच में रन नहीं बने हैं, 82 बने थे फर्स्ट मैच में, उसके बाद दो तीन मैचेस में उतने ज़्यादा रन नहीं बने। फॉर्म तो अच्छा दिखाया है बट मुझे लगता है इस मैच में एक लंबी पारी खेल सकते हैं, तो इन दोनों में से कोई एक बैटर इस मैच में लंबी पारी खेल सकता है, देख के चलना। कॉलिन मुनरो के दोनों मैचेस में रन बने 72 प्लस 60, तो अच्छा फॉर्म दिखाया है। शादाब खान ने अच्छा फॉर्म दिखाया है 91 प्लस 52 रन, तो बहुत सॉलिड रहे हैं। आजम खान ने 65 की एक अच्छी पारी खेली थी सेकंड लास्ट मैच में, तो देख के चलना। आसिफ अली उतने इंप्रेसिव अब तक रहे नहीं है, फ़हीम अशरफ को ज़्यादा चांस मिला नहीं है, बाकी ठीक है, ठीक है। अब बेंच पे गुरबाज है, दो ही मैचेस खेले, बाकी दो मैचेस इनको चांस नहीं मिला। बॉलिंग में देखोगे तो हसन अली है, चार मैचेस में निकाल चुके हैं पाँच विकेट्स, ठीक है। डेथ में बॉलिंग करते, पावर प्ले में बॉलिंग करते, बट रन बहुत ज़्यादा दिए हैं। और कल के मैच में देखोगे तो हरी ब्रुक ने इनको चार बॉल में चार फोर्स लगाए थे। फ़हीम अशरफ को फर्स्ट मैच में दो विकेट्स मिली थी, उसके बाद इनको विकेट्स नहीं मिली। ये मोस्टली पावर प्ले में ही बॉलिंग करते, बाद में बॉलिंग को आते नहीं है। मोहम्मद वसीम जूनियर की बात करें, इनको चार मैचेस में मिल चुकी है चार विकेट्स, ये भी आपको डेथ में एक आध ओवर डालते हुए दिख सकते हैं। शादाब खान पिछले दो मैचेस में नाइन विकेट्स निकाल चुके हैं, टोटल चार मैचेस में दस विकेट्स निकाल चुके हैं, देख के चलोगे। वकास मकसूद पिछले मैच में चार विकेट ले गए थे, एक्चुअली इनको लास्ट ओवर में तीन विकेट्स मिल गई थी, ठीक है, तो ये भी थोड़ा देख के चलना। और यही बेनिफिट होता है जब कोई बॉलर डेथ में बॉलिंग करता है।
मुबासिर खान ने कल चार ओवर पूरे डाल दिए थे because left hand batter खेल रहा था और ब्रेक स्पिनर एक विकेट निकाली थी। और मशांडी लांगे ने स्टार्टिंग के दो मैचेस खेले थे, एक विकेट निकाली थी और अगले दो मैचेस ये खेले नहीं है, तो ये थोड़ा देख के चलना। दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम। विकेट कीपर सेक्शन में अगर देखोगे तो आजम खान है, बट उसके अलावा जो क्लार्क अवेलेबल नहीं है, गुरबाज खेले नहीं है पिछले दो मैचेस में, रोहिल नाजिर के चांसेस कम है और मोहम्मद अखलाक मेरे हिसाब से खेलने नहीं वाले, तो आजम खान को लेना ही पड़ेगा। बैटिंग ऑर्डर नीचे है बट कोई और ऑप्शन है नहीं। चलते बैटिंग सेक्शन में बाबर ऑब्वियस पीक है, मुनरो लेते हैं, स्टर्लिंग लेते हैं, हेल्स लेते हैं। मेरे हिसाब से तीनों टॉप ऑर्डर बैटर लेंगे because Karachi की उतनी बॉलिंग स्ट्रॉन्ग है नहीं, तो ये तीन बैटर्स रन बना सकते हैं। यहाँ पे शर्जिल खान, इयन कॉकबेन भी है, दोनों को एक साथ भी रख सकते हो, दोनों में से कोई एक भी रख सकते हो। कॉकबेन का फॉर्म अच्छा है तो इनको मिस नहीं कर सकते हैं। शर्जिल पिछले मैच में फ्लॉप रहे थे, हो सकता है शर्जिल इस मैच में रन बना जाए, ठीक है। और इस्लामाबाद के बॉलिंग ने भी ऐसा कोई बहुत बढ़िया बॉलिंग करी नहीं है पावर प्ले में, तो हो सकता है शर्जिल आपको रन बनाते हुए दिखे। आसिफ अली है, ट्राई कर सकते हो बट थोड़े चांस कम मिल रहे हैं इनको बैटिंग करने के। शाहिब ज़्यादा फरहान, ये आपकी ग्रैंड लीग पीक है और सॉलिड ग्रैंड लीग पीक है because one down आ सकते हैं और बहुत नाम सुनने में आया, अच्छे फॉर्म से आ रहा है, डोमेस्टिक क्रिकेट में अच्छा इंप्रेस किया है और रन बना सकते हैं वन डाउन आके, तो इन पे थोड़ा फोकस करना। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, शादाब खान ऑब्वियस पीक है, बिल्कुल मिस नहीं करूंगा। नबी ने अब तक उतना अच्छा किया नहीं, बॉलिंग से एक लेफ्ट हैंड बैटर है कॉलिन मुनरो, उसके अलावा कोई और है नहीं, तो मैं ज़्यादा रिकमेंड करने नहीं वाला। इमाद वसीम का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा इस मैच में because सिर्फ कॉलिन मुनरो एक लेफ्ट हैंड बैटर से, टॉप ऑर्डर के दोनों मतलब दोनों ओपनर राइट हैंडर से, फिर अगर देखो नंबर चार पे राइट हैंडेड, नंबर पाँच पे राइट हैंडेड है, तो इमाद वसीम का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा। दो विकेट लेते हैं तो बेनिफिट होगा, अगर एक ही विकेट लेते हैं तो ज़्यादा बेनिफिट नहीं होगा। अगर आपको लग रहा है कि भैया नहीं शर्जिल खान टोटल फ्लॉप हो जाएंगे तो फिर आप इमाद वसीम को लेके चल सकते हो। बट अगर आपको लग रहा है कि नहीं शर्जिल खान पच्चीस तीस रन बना के जाएंगे तो शर्जिल खान ही बेस्ट रहेंगे because दो विकेट निकालना उतना ईजी होने नहीं वाला इमाद वसीम के लिए, देख के चलना। ग्रेगरी अब तक उतना अच्छा नहीं कर पाए, लगा था बहुत अच्छा सीजन जाएगा पर टोटल फ्लॉप रहे हैं। फ़हीम अशरफ भी पिछले तीन मैचेस में कोई विकेट नहीं निकाली है फर्स्ट मैच के बाद, तो थोड़ा देख के चलना। बाकी और कोई मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर जॉर्डन थॉमसन खेलती इस मैच में, देख के चलना इनके बारे में। चलते बॉलिंग सेक्शन में, हसन अली, इनको मैं सबसे पहले ले रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद अगर देखोगे तो यहाँ पे वकास मकसूद है और मोहम्मद वसीम जूनियर है। अगर मोहम्मद वसीम को ले लेते हो ना, थोड़ा क्रेडिट का इशू आने वाला है, ठीक है, ये दिक्कत है, तो वकास मकसूद को यहाँ पे लेना ही पड़ेगा। उसके बाद उमेद आसिफ को ले रहा हूँ। अगर पहले बॉलिंग आती है कराची की तो मैं मोस्ट लाइकली उमेद आसिफ को ही लेके चलूँगा, बट अगर पहले बॉलिंग नहीं आती है कराची की तो फिर हम उमेद आसिफ को ड्रॉप करके आमिर यामिन ले सकते हैं जो बैटिंग प्रोवाइड कर देते हैं। तो ये चेंजेस हम लोग अकॉर्डिंग टू सिचुएशन कर सकते हैं। और क्रिस जॉर्डन भैया अगर ये अवेलेबल इस मैच के लिए, अगर ये खेल जाते हैं तो ऑब्वियसली कि फिर हमें जॉर्डन को लेना ही पड़ेगा, ठीक है। फिर पहले बॉलिंग हो या फिर सेकंड बॉलिंग हो, फिर मोस्ट लाइकली हम जॉर्डन को लेके चलेंगे because ये भी बैटिंग दे देते हैं, तो ये थोड़ा देख के चलना। उस्मान खान शिनवारी को एज ए रिप्लेसमेंट ऐड किया गया है टीम में, I think ये मोहम्मद आमिर के या फिर मोहम्मद इलियासी के, I think Mohammad Amir के रिप्लेसमेंट है Usman Khan Shinwari, left arm fast medium है। अगर प्लेइंग मतलब ये अगर अवेलेबल है खेलने के लिए तो थोड़ा देख के चलना, खेल सकते हैं। बहुत सारा एक्सपीरियंस है इनके पास पीएसएल का, बहुत इन्होंने क्रिकेट खेला हुआ है। अच्छे left arm fast medium bowler है, रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, इसी वजह से ये पीएसएल में नहीं थे, बट ऐड किए गए हैं तो थोड़ा देख के चलोगे। इसके अलावा और कोई मैं यहाँ पे रिकमेंड नहीं करूँगा, ठीक है। अभी जॉर्डन वाला डिसीजन जो रहेगा वो हमें प्लेइंग इलेवन के बाद ही पता चलेगा, तो अभी के लिए हम लोग जॉर्डन को छोड़ते उम्मीद आसिफ को लेते हैं। नाइन क्रेडिट्स आपके पास बचते हैं। अब देखो आप क्या कर सकते हो, ऑलराउंडर सेक्शन में आप चाहो इमाद वसीम ले सकते हो, नबी चाहो तो नबी ले सकते हो, या फिर बैटिंग सेक्शन में शर्जिल खान ले सकते हो। ये आपका फाइनल कॉल रहेगा, आप किससे लेना चाहते हो। राइट now मैं शर्जिल खान को ही ले रहा हूँ और गाइस कुछ इस तरीके से बनेगी हमारी टीम। मोहम्मद वसीम जूनियर को मैं लेना चाहता था बट मेरे पास आधा क्रेडिट कम पड़ रहा है तो मैं वकास मकसूद के साथ गया हूँ, ठीक है, ये चेंज किया है। वैसे उमेद आसिफ के जगह पे ले सकते थे मोहम्मद वसीम जूनियर को, बट ऑलरेडी हम लोग सात प्लेयर ले चुके हैं इस्लामाबाद यूनाइटेड के, तो हम लोग नहीं ले पाएंगे, तो ये भी दिक्कत आ रही है, ठीक है। अब कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो डिफ़ॉल्ट कैप्टन रहेंगे इस मैच में शादाब खान। सारी पब्लिक डिफ़ॉल्ट शादाब खान को कैप्टन से दे के आएगी और वाइस कैप्टनसी बाबर को दे सकती है, तो मोस्टली पब्लिक इन दोनों के साथ आएगी। बट मुझे लगता है हेल्स, पॉल स्टर्लिंग, इन दोनों में से कोई एक एक सॉलिड पारी खेल सकता है इस मैच में, लंबी पारी खेल सकता है, सॉलिड पारी खेल सकता है। तो आप एटलीस्ट वीसी इन दोनों में से किसी एक को भी कर सकते हो, जो आपको लग रहा है कि भैया ने मैं कर देता हूँ, कर सकते हो, जो भी आपको लग रहा है, ये आपकी मर्जी बनेगी, ठीक है। Because Babar भी देखोगे तो कंसिस्टेंसी देते हैं बट उतना अच्छा स्ट्राइक रेट रहा नहीं है। बट हेल्स और स्टर्लिंग जिस टाइप से खेलते हैं, लंबा खेल गए तो बहुत अच्छे से पॉइंट दे के चले जाएंगे, तो आप इन दोनों में से किसी एक को वाइस कैप्टनसी दे के चल सकते हो। डिफॉल्ट कैप्टन तो आपके शादाब खान ही मोस्टली रहेंगे। ग्रैंड लीग में आप चाहो तो इन तीनों को ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट कर सकते हो। सो दोस्तों Final Updates मैं आपको अभी Telegram Channel पे दूंगा according to final playing eleven किस तरीके से बनती है, मोस्टली कराची की टीम किस तरीके से निकलती है, जॉर्डन अवेलेबल है या नहीं अवेलेबल है, खेलते हैं नहीं खेलते, उसके अकॉर्डिंग हम लोग फाइनल डिसीजन लेंगे। और फाइनल डिसीजन मैं आपको Telegram Channel पे अपडेट करूंगा। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट पे मिल जाएगी, ज्वाइन जरूर हो जाना। और telegram पे जाने के बाद पिछले पीएसएल के मैचेस के रिजल्ट्स देख लो, पिछले ग्यारह मैचेस हम लोगों ने बैक टू बैक विन किए हैं पीएसएल में। तो भैया आपके लिए बहुत ही बढ़िया एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप लोग ज्वाइन हो सकते हो, तो ज्वाइन जरूर हो जाना। वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक कर देना, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.